Welcome students, activepassive के आज के इस वीडियो में हमने आपके लिए Imperative sentences का शानदार वीडियो प्रिपेयर किया है। सबसे पहले देख लेते हैं Imperative sentences कहते किसे हैं। आज्ञा अथवा प्रार्थना सूचक जो भी वाक्य होते हैं जिनमें ऑर्डर का भाव होता है, जिनमें प्लीज काइंडली होता है, जिनमें हम किसी से रिक्वेस्ट करते हैं, के तहत ये चार प्रकार के होते हैं। पहली बात तो ये कि Imperative sentences क्या होते हैं, आज्ञा अथवा प्रार्थना वाले होते हैं और ये चार प्रकार से शुरू होते हैं। जैसे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से, दूसरा है डू या do not से, थर्ड है लेट से और फोर्थ है प्लीज या काइंडली से। आइए चारों को समझ लेते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। पहला सेंटेंस जो यहाँ पर आपके क्या है, ये दिया हुआ है, फर्स्ट फॉर्म दी हुई है और ये बाद में आपके एक यहाँ पर द डोर दिया हुआ है, ओपन द डोर। सूत्र क्या है, लेट लगाएंगे, ऑब्जेक्ट बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म। ध्यान से समझिए, लेट की जगह हमने लेट लिख दिया, ये देखिए ये लेट लिख दिया। फिर क्या है, ऑब्जेक्ट लिया द डोर, ये द डोर लिख दिया, ये द डोर हमने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है, यानी लेट हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। अब क्या बचा, बी, ये बी हमने लिख दिया, ये बी हमने लिख दिया। लिखने के बाद में आपके बचा वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी कि ओपन, ये आपने ओपन ये लिख दी, वर्ब की थर्ड फॉर्म आपने लिख दी। तो ये हो गया let the door be opened. अब यहां पर आपकी जो दिया हुआ है सेकंड वाला देखिए डू योर वर्क, यहां ये डू से शुरू हो रहा है, डू या डू नॉट से, तो इसको हम क्या करते हैं, डू वाले को भी क्या करेंगे, लेट लगा दिया, ये लेट लगा दिया। फिर उसके बाद में योर वर्क लिख दिया, ये देखिए योर वर्क है, योर वर्क लिख दिया। फिर क्या लिखा, बी, और फिर इस डू की थर्ड फॉर्म लिख दी, डन। ठीक है, यानी कि फर्स्ट फॉर्म से हो या डू से हो, हमें ये फॉर्मूला काम में लेना है जो कि आपको सामने नजर आ रहा है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं डू नॉट वाला। डू नॉट वाले को भी क्या करना है, डू नॉट वॉक बेयरफुट, तो लेट लगाएंगे। डू नॉट वाले में हमें कुछ नहीं करना, यहाँ पर मैं बता देता हूँ, लेट लगाएंगे प्लस जो आपका ऑब्जेक्ट होगा वो ऑब्जेक्ट लगाएंगे और नेगेटिव है तो नोट लिख देंगे, बी के पहले नोट लिख देंगे, प्लस बी और प्लस वही वर्ब की थर्ड फॉर्म लिख देंगे, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, यानी कि डू नॉट वॉक बेयरफुट। तो लेट का लेट लिखा, ये देखिए लेट का लेट लिखा, ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट लिखा, बेयरफुट ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट लिखा। फिर क्या है, नोट वाला है तो नोट की जगह नोट लिखा, ये नोट लिखा, फिर बी का बी, बी का बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये भी वर्ब की थर्ड फॉर्म। इस फॉर्मूले से ये डू नॉट वाला बन जाएगा, बस हमने नोट ऐड किया है। अब है आपके प्लीज काइंडली वाला, प्लीज या काइंडली वाला। प्लीज काइंडली वाले दो तरीके से बनते हैं। इसमें क्या है, रिक्वेस्ट का भाव होता है यानी कृपया, ये करा है प्लीज हेल्प मी, तो इसको आप दो तरीके से बना सकते हो। एक तो subject plus may plus please या काइंडली, बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म और एडवर्बियल या ऑब्जेक्ट। तो हमने देखी यहाँ पर इस सूत्र से बनाया तो सब्जेक्ट मी है, मी को हमने आगे लिया तो किसमें बदल दिया, आई में। आई लिखा, सब्जेक्ट की जगह आई लिखा, सब्जेक्ट की जगह आई लिखा, मे की जगह मे लिखा, फिर प्लीज वाला है तो प्लीज की जगह प्लीज लिखा, काइंडली होता तो काइंडली, काइंडली लिखते, बी की जगह बी लिखा, और फिर क्या है थर्ड फॉर्म, थर्ड फॉर्म की जगह थर्ड फॉर्म लिखी। यानी इस फॉर्मूले से आपका प्लीज काइंडली हो जाएगा। और अगर मान लीजिए ये भूल जाओ तो सबसे सिंपल ट्रिक मैं बता रहा हूँ, प्लीज काइंडली को उड़ा देना, यू आर रिक्वेस्टेड टू, ये कंप्लीट ध्यान रखना, काइंडली वाला हो प्लीज वाला हो, यू आर रिक्वेस्टेड टू ध्यान रखना, और फर्स्ट फॉर्म से कनेक्ट कर देना हेल्प मी, ठीक है, ये बन जाएगा। जैसे kindly grant me leave for three days, हम एप्लीकेशन में लिखते हैं तो आपने क्या किया, इस सूत्र से तो ये बनाया I may kindly be granted leave for three days, ये तो ये वाला सूत्र है। और सिंपल वाला चाहिए तो कहाँ जाओगे, फर्स्ट फॉर्म के पास, यानी यू आर रिक्वेस्टेड टू, जैसे प्लीज वाले में लिखा यू आर रिक्वेस्टेड टू, और कहाँ से कनेक्ट कर दिया, काइंडली को तो प्लीज को तो किस में बदल दिया हमने, यू आर रिक्वेस्टेड टू में। और फिर क्या किया, जैसे यहाँ फर्स्ट फॉर्म पे लगाया था, ऐसे यहाँ फर्स्ट फॉर्म पे आपने ग्रांट से लगा दिया, इस जगह से टू से कनेक्ट कर दिया थ्री डेज तक, ये हुआ। अब ये देखिए सिक्स्थ वाला, शट ऑल द गेट्स, पता लग गया किससे शुरू हो रहा है, फर्स्ट फॉर्म से, किससे बनेगा, लेट के वाला, let all the gates be shut, ये रहा हमारा ये सूत्र, let plus object plus be plus verb की third form, let all the gates, let की जगह लेट लगा दिया, ये देखिए ऑब्जेक्ट की जगह ऑल द गेट्स लगा दिया, फिर बी का बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म शट की तीनों फॉर्म शट होती है। आगे बढ़े, do not laugh at the poor. अब ये जहां पर नैतिकता का भाव होता है वहां पर हम शुड भी लगा सकते हैं, यानी डू नॉट वाले को आप शुड से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, एक तो बनाया हमने the let the poor not be laughed at, जैसे हमने इस सूत्र से भी बनाया था नोट वाले से, एक तो ये बना दिया लेट की जगह लेट है, देखिए लेट की जगह लेट, द पुअर है ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, द पुअर है, ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट लिख दिया द पुअर, फिर नोट है, नोट की जगह नोट लिख दिया, बी है बी लिख दिया, वर्ब के थर्ड फॉर्म लाफ्ड एट, वर्ब की थर्ड फॉर्म हमने लिख दी, लाभ को लाफ्ड एट में बदल दिया। अब इसको आप चाहें तो ये भी बना सकते हैं, the poor should not be laughed at, यानी कि डू नॉट वाले को जहां नैतिकता का भाव हो आप वहां पर शुड नॉट का यूज कर सकते हैं, ठीक है, ये हो गया आपके। अब डोंट वेस्ट योर टाइम, ये देखिए अब आपको कोई सलाह दे रहा है, कह रहा है कि डोंट वेस्ट योर टाइम, तो आप इसको बना सकते हो let your, sorry don't waste your money, तो आप इसको बना सकते हो let your money not be wasted. आपका पैसा है, आप चाहें तो खर्च करें या ना करें, इसमें आप शुड का यूज ना भी करें तो भी दिक्कत नहीं है, आप लेट से बना सकते हैं। कुल मिलाकर जहां पर आप कंफ्यूज हो कि यहाँ नैतिकता का भाव है या ऑर्डर है या क्या है, तो सबसे बचाव का एक ही उपाय है, वो है लेट। आप लेट से बना दीजिए, यहाँ पर आपका सेंटेंस हंड्रेड परसेंट सही निकलेगा, क्योंकि लेट से आपके ये दिक्कत नहीं रहेगी कि यहाँ शुड है, एडवाइस है, ऑर्डर है, क्या है, क्योंकि लेट से हम इन सबसे बच जाएंगे। तो लेट से आप बना दीजिए। ये सूत्र है Imperative sentence में। कैसे चार प्रकार हैं, चारों को कैसे बनाते हैं, फिर जितने सेंटेंस आप करेंगे उतना ही आप लोगों की प्रैक्टिस अच्छी होती चली जाएगी। ये आप लोगों के लिए हमने होमवर्क के लिए सेंटेंस प्रिपेयर किए हैं, इन्हें सोल्व कीजिए और आपके आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और जितने सेंटेंस आप सोल्व करेंगे उतने ही आपका प्रैक्टिस और आपकी कमांड इन पर बढ़ती चली जाएगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए और अपने चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए स्टूडेंट्स। Thank you.